पाँच ऐसे फेक लोन जो आज ही लॉन्च हुआ है प्ले स्टोर पर और इस एप्लीकेशन से अगर आप पैसा लेना चाहते हैं ना, लोन लेना चाहते हैं तो ले लीजिए, बेफिक्र होकर, और एक भी रुपया का आपको रिपेमेंट नहीं करना है। देखिए fake loan app जो है वो खुद फर्जी है, ठीक है, फेक है, और उस कंपनी से अगर जो भी पैसा आप लेते हैं, जो भी लोन लेते हैं, उस पैसा का रिपेमेंट आपको करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि वो कंपनी ना तो आपका सिबिल खराब कर सकता है और ना ही कोई लीगल एक्शन आपके ऊपर ले सकता है। लेकिन हाँ, मैं आपको बता दूं कि फेक लोन से लोन लेने जो है वो काफी ज्यादा रिक्सी वाला काम होता है। कैसे कर कर आपको लेना है, कैसे कर कर बचना है, मैं पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। मैंने fake loan app से लगभग अभी तक नहीं भी होगा ना तो कम से कम पचास हजार से भी ज्यादा पैसा फेक ऐप लोन से निकाल लिए हैं, और आप भी ये कर सकते हो। एकदम जेन्युइन ऐप बताऊंगा, फेक लोन, जो भी फेक लोन ऐप्स हैं वो प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, लेकिन बहुत सारे लोगों को पता नहीं चल पाता कि कौन सा फेक लोन है और कौन सा नहीं है। देखिए अगर आप एनबीएफसी रजिस्टर कंपनी से लोन लेते हैं तो आपको पैसा चुकाना पड़ेगा, लोन का रिपेमेंट करना पड़ेगा, नहीं तो आपके ऊपर लीगल एक्शन भी हो जाता है। और साथ में जो है आपका क्या होता है, यहाँ पे जो सिबिल होता है वो भी डाउन हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आप fake loan app से लोन लेंगे, जैसे कि यहाँ पे गवर्नमेंट आए दिन fake loan apps को बैन करते रहता है, तो देखिए fake loan apps उतना ही दिन चल पाता है जितना दिन की गवर्नमेंट के ध्यान में नहीं आता है। जैसे ही गवर्नमेंट को ये ऐप्स के बारे में पता चल जाता है, गवर्नमेंट इस ऐप्स को बैन कर देता है, ठीक है। और इस तरह का एक नहीं बहुत सारा प्ले स्टोर पर अवेलेबल है ऐप्स, और उस ऐप्स में लोन लेने के लिए अगर मैं आपको बताऊं तो ये जो कंपनी है ना, ये आपको सिर्फ सात दिन के लिए ही लोन प्रोवाइड करवाता है, ज़्यादा टाइम का ये लोन प्रोवाइड ही नहीं करवाता है। इसलिए नहीं करवाता है क्योंकि अगर ज़्यादा दिनों के लिए लोन ये कंपनी प्रोवाइड करवाएगा ना तो ये एनबीएफसी रजिस्टर नहीं है, कब बंद होगा नहीं होगा इसका खुद को पता नहीं है कि कितना दिन के लिए ये कंपनी चलेगा। तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है, ये लोग को जल्दी से पैसा रिकवर करना होता है। जैसे कि मान लिया जाए कि आपको पाँच हजार का लोन मिला, उसमें से आपके बैंक अकाउंट में लगभग चार हजार के आसपास आएंगे और रिपेमेंट आपको पचपन सौ के आसपास कराया जाएगा, ठीक है, और वो भी सात दिन में। और यहाँ पे जैसे ही सात दिन कंप्लीट हो जाता है, अगर आप पैसा नहीं देंगे तो ये पहले यहाँ पे सुनिए जो क्या क्या दिक्कत होता है, ठीक है। उसके बाद आपको अगर अच्छा लगे, आपको अगर समझ आ रहा है कि नहीं मैं ये सारा चीज हैंडल कर लूंगा, और आपको मैं ये भी बताऊंगा कि कैसे कर कर बचना है, ठीक है, तो फिर आप लोन लेना। तो सबसे पहले देखिए fake loan apps कोई भी नियम नहीं है इसका, कोई भी आरबीआई का जो गाइडलाइन है उसको नहीं मानते हैं, ये आए दिन आपको परेशान करते हैं। अगर आप लोन का रिपेमेंट नहीं करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा हरासमेंट भी करते हैं, एक दिन में सौ सौ बार भी आपको कॉल कर सकता है, और साथ में आपको जो है आपके नग्न फोटो वायरल करने का धमकी देता है। बहुत सारा मतलब ऐसा ऐसा काम करेंगे ना ये लोग की पैसा रिकवर करने का, ठीक है। लेकिन अब बहुत ऐसे भी लोग हैं, जैसे कि मैंने बहुत सारा बताया कि फेक लोन से लोन लिया है लेकिन मैं पेमेंट नहीं कर रहा हूँ, मुझे पता है, मुझे पता है कि कैसे कर कर बचना है, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगा जो कैसे कर कर बचना है। तो सबसे पहले देखिए कैसे कर कर बचना है, तो सबसे पहले आपको वो मोबाइल पे लोन के लिए अप्लाई करना है जिसमें आपका जो है रियल कोई भी कॉन्टेक्ट लिस्ट नहीं है, ठीक है। कम से कम आप सौ कॉन्टैक्ट लिस्ट क्रिएट करेंगे, ऐसे कॉन्टैक्ट लिस्ट क्रिएट करेंगे जहां पे सारे के सारे फर्जी हो, फेक हो, ठीक है। और आप जो भी डॉक्यूमेंट्स देंगे वो रियल देंगे, वो तो आपका डुप्लीकेट नहीं चलेगा, पैन कार्ड, आधार कार्ड, क्योंकि उसमें सेल्फी भी देना होता है तो वो पूरा आपको रियल देना है, ठीक है। लेकिन अब क्या करना है, देखिए जैसे ही सात दिन कंप्लीट हो जाता है तो पैसा मांगने के लिए कंपनी वाले कॉल करेंगे, आपको पूछेंगे कि सर रिपेमेंट करो, रिपेमेंट करो। तब आपको क्या करना है, अपना मोबाइल फोन, अपना मोबाइल फोन आपको बंद कर देना है, या तो फिर अगर आप उन लोगों से बात करना सकते हैं तो आप उसको डायरेक्ट बोलिए कि आपका जो लोन कंपनी वो फेक है और आपके लोन कंपनी को मैं एक भी रुपया पैसा नहीं चुकाऊंगा क्योंकि आप एक फ्रॉड लोन कंपनी हो। तब वो कंपनी वाले बोलेंगे कि नहीं सर ऐसा कुछ भी नहीं है, आपको पैसा चुकाना पड़ेगा और अगर आप पैसा नहीं चुकाएंगे तो आपके सभी कॉन्टैक्ट लिस्ट को हम कॉल करेंगे। तब उनको बोलिएगा बिल्कुल राइट जवाब, क्योंकि अगर आप मेरे कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल करते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपका एक फेक लोन कंपनी है। जितने भी पॉपुलर लोन कंपनी है जो कि एनबीएफसी से रजिस्टर है वो कभी भी आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल नहीं करते। हाँ, हो सकता है कि आपको तीन चार पांच बार कॉल किया हो, या तो आपसे पैसा मांगा हो, या तो रिकवरी के लिए मतलब आपको कुछ ऐसा जो है इरिटेट होकर बोलता हो, वो अलग वेटर है। लेकिन आपको जो है जो क्राइटेरिया है, ठीक है, उसको वो लोग कभी भी उल्लंघन नहीं करते हैं। जैसे आरबीआई ने कुछ नियम दिया है कि आप लोगों को ज़्यादा परेशान नहीं कर सकते हैं इस तरह करके, तो इस तरह करके वो लोग नहीं करते हैं एनबीएफसी रजिस्टर कंपनी। लेकिन वहाँ पे आपका सिबिल जरूर खराब हो जाता है। लेकिन इन लोन कंपनियों में कोई भी सिबिल वगैरह खराब नहीं होगा, कुछ भी नहीं होने जाने वाला है। लोन अगर आप लेना चाहते हैं तो ले लीजिए आराम से, लेकिन ध्यान रखना है कि भाई परेशानी तो होगा आपको, लेकिन अगर आप परेशानी झेल लेंगे और खुद ठान लेंगे कि पैसा नहीं चुकाना है तो नहीं चुकाना है, तो कुछ भी नहीं कर सकता है, ठीक है। और जरूर कीजिएगा। मैं आपको बता दूं, पहले नंबर पे जो एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन का यहाँ पे देखिए, ये एप्लीकेशन जो है दस हजार का मिनिमम लोन देता है, दस हजार का मिनिमम लोन देता है। तो यहाँ पे शुरू में आपको जो भी मिल रहा है, पाँच हजार दस हजार जो भी मिल रहा है ले लीजिए। डॉक्यूमेंट्स क्या लग रहा है, तो डॉक्यूमेंट्स में कुछ भी नहीं है। देखिए यहाँ पे आधार कार्ड और पैन कार्ड, आधार कार्ड और पैन कार्ड का फोटो देना है, लोन आपको अप्रूवल मिल जाता है इजी प्रोसेस में, तुरंत इस पैसे को बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर लीजिए, ठीक है। तो ये पहला एप्लीकेशन है जो कि आए दिन आपको ऐड में दिखता होगा। एप्लीकेशन का नाम है टका मोल, टका मोल, ठीक है। ये पहला एप्लीकेशन है जिससे आप जो है लोन ले सकते हैं। ये एक फेक लोन कंपनी है, ठीक है। अब अगर दूसरा एप्लीकेशन में बताऊं तो रूपी टच, रूपी टच, इसका भी नाम आपने सुना होगा। रूपी टच जो है आपको पूरे पचास हजार का लोन प्रोवाइड करवाता है, पचास हजार का, सोचिए। और यहाँ पे लोन लेने के लिए ना तो आपका CIBIL Score चेक करेगा, नहीं बैंक स्टेटमेंट लग लगेगा, कुछ भी नहीं, सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड का ये लोग फोटो मांगते हैं और आपको सात दिन के लिए लोन मिलता है, ठीक है। और इसमें भी कोई खास डॉक्यूमेंट्स नहीं है। जितने भी फ्रॉड लोन कंपनी है ना, वो सिर्फ आपको आधार कार्ड से लोन मिलता है, ठीक है। आधार कार्ड से ही लोन मिल जाएगा आपको, आधार कार्ड देना है और सेल्फी देना है। और जो रजिस्टर कंपनी है वो आपसे Aadhaar card, PAN card, bank statement, आपका सेल्फी, उसके बाद ई के वाई सी जो होता है, आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन होता है, एनएसडीएल के वेबसाइट से ये चीज़ सारा प्रोसेस होता है, लेकिन इसमें कुछ भी नहीं है। सिर्फ आपका डॉक्यूमेंट्स लेते हैं, लोन प्रोवाइड करवा देते हैं, लोन का रिपेमेंट करने के लिए बोलते हैं, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा पैसा, ये जो है फ्रॉड, ये जो है ये चाइनीज ऐप से है, ऐसा नहीं कि इंडिया से चल रहा है, सारा विदेश का ये कंपनी है, चाइना का है, पाकिस्तान का है। ये लोग क्या कर रहे हैं, लोगों को चूतिया बना रहे हैं और पैसा ठग रहे हैं। और उसमें से दो चार ऐसे अगर होशियार बंदे हो जाएंगे तो वो भी इस कंपनी को भी ठग लीजिए, कुछ भी नहीं कर सकता ये सब लोन कंपनी, ठीक है। तो दो कंपनी तो मैंने आप लोगों को दिखा दिया, यहाँ पे देखिए दो कंपनी तो मैंने दिखा दिया। यहाँ पे देखिए रिव्यू अगर पढ़ेंगे ना, danger app, loan amount is disburse but immediately recovery. देखिए तुरंत पैसा दिया तुरंत मांग रहा है, ये कैसा यहाँ पे वो ये लोन कंपनी बोल रहा है। ये पे देखिए अब excellent whatful app don't download, ठीक है, वेरी वर्थ ऐप। यहाँ पे काफी लोगों ने मतलब एप्लीकेशन के बारे में गंदा गंदा ही कमेंट किया है। अब क्यों किया है, क्योंकि लोगों को लगा है कि एप्लीकेशन बेस्ट नहीं है। तो इस कंपनी से अगर आपको लोन मिल जाता है तो ले लीजिए। तीसरा जो एप्लीकेशन है उसका नाम है स्मार्ट क्रेडिट बडी लोन। इस कंपनी से भी अगर आप लोन लेते हैं ना तो आपको पैसा नहीं चुकाना है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि बहुत ज्यादा परेशान करेगा भाई साहब, अपने रिस्क पर लोन लेना है। मैं यहाँ पे किसी को जबरदस्ती लोन लेने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, मैं एक तरीका आप लोगों को दे रहा हूँ कि फर्जी loan app से अगर आप पैसा लेना चाहते हैं, निकालना चाहते हैं तो निकाल सकते हैं। ये जो कंपनी है स्मॉल क्रेडिट, ये भी आपको साठ हजार तक का लोन प्रोवाइड करवाता है, सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड से, ठीक है। और यहाँ पे कुछ भी बेसिक डिटेल्स यहाँ पे आपको डालना होता है और अकाउंट नंबर डालना होता है, सेल्फी लेना होता है, लोन अमाउंट अप्रूवल। इसका भी अगर रेटिंग और रिव्यू अगर आप चेक करेंगे यूट्यूब में भरा पड़ा है कि ये जो एप्लीकेशन है काफ़ी लोगों को परेशान कर रहा है और ये जो एक डेंजर ऐप है, सात दिन के लिए लोन प्रोवाइड करवाता है और सात दिन के बाद ही पैसा इतना ज़्यादा मतलब मांगते हैं जितना आपने लोन अमाउंट लिया ही नहीं है। तो ये सबसे बच कर मतलब आपको एक चीज़ अपना माइंड में रखना है कि मैंने लोन लिया है, अब मुझे रिपेमेंट नहीं करना है, तभी जाके आपको लोन लेना है, ठीक है, नहीं तो लोन लेना ही नहीं है फ्रॉड लोन कंपनी से। यहाँ पे देखिए ये जो एप्लीकेशन है ये भी लोन कंपनी जो है फ्रॉड है, क्योंकि यहाँ पे देखिए सेवेंटी मतलब ये कंपनी कह रहा है कि ट्वेंटी फोर आवर्स हम आपको लोन प्रोवाइड करवाते हैं, हंड्रेड परसेंट सेव है, ये सब कुछ भी नहीं है, खाली लिखा हुआ है, ठीक है। और इस कंपनी का नाम है यहाँ पे दाना क्रेडिट, ये भी आपको लोन प्रोवाइड करवा देता है इंस्टेंट। और यहाँ पे और एक फ्रॉड लोन का यहाँ पे नाम मैं बता रहा हूँ जिसका नाम है हिप्पी कैश, ये भी लोन कंपनी आपको Instant loan प्रोवाइड करवाता है और डेली इंटरेस्ट लेता है। डेली इंटरेस्ट यानी कि जो भी डेली इंटरेस्ट जोड़ रहा है, सात दिन के लिए लोन कंपनी लोन प्रोवाइड करवा रहा है, ई केवाईसी नहीं करवा रहा है, सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से लोन दे रहा है, वो भी क्या वो मतलब डिजिटल प्रोसेस नहीं, फिजिकल से आप अपलोड कर रहे हो, तो ऐसे फ्रॉड लोन कंपनी से आपको यहाँ पे लोन अगर आप ले भी लेते हैं तो रिपेमेंट करने का जरूरत नहीं पड़ता है, क्योंकि ये जो लोन कंपनी जितने भी है ना ये सारे फ्रॉड लोन कंपनी है, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर मैंने एक नहीं आप लोगों को बहुत सारा लोन कंपनी का नाम बता दिया। अगर आप फ्रॉड loan app से पैसा लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। फिर भी मैं कहूँगा फ्रेंड, अगर आपको लोन का रिक्वायर्ड है तो किसी बेस्ट लोन कंपनी से ही लें, और अगर आप जानते हैं कि नहीं मैं फ्रॉड लोन कंपनी को हैंडल कर लूंगा, आपके पास जो है उनसे बात करने की जानकारी है, ठीक है, आप जानते हैं कि हाँ किस तरह से हैंडल करना चाहिए सिचुएशन को, तो आप ले सकते हैं। तो मैंने इस वीडियो के अंदर जितने भी लोन ऐप्स बताए सभी फेक लोन ऐप्स है और सभी से आप लोन ले सकते हैं और पैसा आपको चुकाने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा और अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कर कर जरूर पूछिएगा। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।